वो के आर के के स्टाइल में क्या कहते हैं, अगर इसमें सलमान खान नहीं होता ना तो इस show को कुत्ता भी नहीं पूछ रहा होता। नहीं मतलब बिग बॉस ने क्या सोच करके रखा है कि तुम इस घर के अंदर में हस्बैंड वाइफ का लड़ाई दिखा करके पूरे की पूरी जनता को खुश कर दोगे। हाँ लेकिन जनता इतनी कमी नहीं है, दूसरे का कलेश देखने में मजा आता तभी तो हम आते हैं बिग बॉस देखने के लिए। बाय the way मैं एक चीज से शॉक्ड हूं कि इस बिग बॉस के घर के अंदर में बाईस दिन से भी ऊपर हो चुका है लोगों को आए हुए, और this is the biggest reason जिसकी वजह से मैं वीडियोज नहीं बना पा रहा हूँ। किस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं, फाइनली टॉपिक यही मिला है कि भाई जो नहीं हो रहा है, बाईस दिन के ऊपर हो चुका है और एक भी टास्क नहीं हुआ है। तीन हफ्ते हो चुके हैं, एक भी कैप्टन नहीं बना है बंदा, कोई ना बंदा ना बंदी, कोई भी कैप्टन बना ही नहीं है। ना कैप्टनसी टास्क हुआ है ना नॉर्मल टास्क हुआ है। टास्क के नाम पे चल क्या रहा है, कुछ भी टास्क नहीं है। मुझे तो अभी ऐसा लग रहा है टास्क यही है कि एक दूसरे को नॉमिनेट करते बैठो। हर हफ्ते जो है जैसे नया हफ्ता शुरू होता है उसके से बुला लेते, एक गेम रखते हैं, वो गेम सिर्फ नॉमिनेशन का होता है कि जा करके आपको नॉमिनेट करना है। भाई किधर है टास्क? बिग बॉस का show टास्क के वजह से माना जाता है और इस show में टास्क ही गायब कर दिया, कैप्टनसी टास्क खा गए। और तो और सलमान भाई ने फिर से वही काम किया जो अपने फिल्मों में करते हैं, रोजगार बढ़ाना। घर में बैठे हुए थे दो निठल्ले भाई जो एक जमाने से चल रहा है कि मैं शेर खान बनाऊंगा, कभी नहीं बना पाया। दूसरा जो दबंग की फ्रेंचाइजी को लेकर के जी रहे उन दोनों भाई को उठा करके ले आए, जस्ट चिल। भाई इतने चिलिंग तरीके से चलोगे ना तो हो गया, फिर बिग बॉस देखने के लिए कोई नहीं आ रहा। Again I am telling you कि ये बंदा अगर नहीं होता तो बिग बॉस को कोई कुत्ता भी नहीं पूछ रहा होता। हर कोई अपने अपने हिसाब से खेल रहे हैं, लेकिन भाई सबसे बड़ी खिलाड़ी अगर कोई है इस पूरे बिग बॉस के अंदर में तो वो है अपनी ईशा मालविया। मतलब जिस लेवल पे खेल रही है ना भाई, दो दो आशिक लेकर के घूम रहे हो और सीधे तरीके से मना भी कर दे रहे हो कि मैं पहचानती नहीं। वो तो थैंकफुली कि बिग बॉस का डर है, उसके बाद से एक दिन का गैप लेकर के, मतलब कुछ टाइम का गैप लेकर के मान गई, ठीक है। वहीं पे अगर बात मुनव्वर भैया की की जाए तो मुनव्वर के ऊपर में पूरे तरीके से सपोर्ट दिखाया जा रहा है। मैं भी मुनव्वर का बहुत बड़ा फैन हूँ और रीजन सबको पता है, स्टैंड अप। लेकिन इसके बावजूद मैं कह रहा हूं कि ये खुले तरीके से दिख रहा है कि सपोर्ट किया जा रहा है। और इस बार है क्या, पूरी इल्यूमिनाटी को फॉलो करता हुआ ये बिग बॉस का show है। सुबह उठोगे, पिछले साल से पता नहीं कौन सा कीड़ा काट गया इनके पिछवाड़े में, बिग बॉस के नाम का गाना रहेगा और इतना वाहियात जिंगल होता है इनका, उस जिंगल को साला रोज एज अ टॉर्चर देखना होता है। That is the reason कि मैं पांच मिनट लेट जाता हूँ और साला जब से पांच मिनट लेट जाने लगा हूँ तभी समझ में आता है कि भाई रात को किसी ने गुलू गुलू कर लिया, वो फुटेज रह गया, देख नहीं पाया, जाकर के ट्विटर में देखते बैठो। तो भाई इल्यूमिनाटी के हिसाब से जैसे कि तुम मेरी पूजा करो, पूजा चल रही है, और तो और साला पूरा घर को कान बना के रखा है। मैंने कान बोला है, कान बना करके रखा है कि अचानक से बिग बॉस बोल पड़ते हैं और सामने वाले को हार्ट अटैक आते आते रह जाता है। नहीं मतलब बताओ ये कौन सा तरीका होता है, कोई आदमी आपस में बात कर रहा है, डिस्कस कर रहा है, बिग बॉस घुस करके बोलता है अच्छा तो मैंने गलत किया, नहीं तेरा कहने का मतलब क्या है। ये कौन सा एटीट्यूड है भाई बिग बॉस का? बिग बॉस ने जो है अपनी डिसेंसी गवा दी है। और ये जो बीच में इंटरप्शन है ना, कुछ टाइम के बाद में कंटेस्टेंट आपस में डिस्कस भी नहीं करेंगे, बोलेंगे भड़क जाएगा साला, ऊपर से आकर के बोलेगा हाँ तो क्या बात चल रही है बताओ। इस वीडियो को खत्म करने से पहले एक चीज पे जरूर टिप्पणी करना चाहूंगा कि ankita lokhande, ये जो लोखंडे जो है ना, इसको गाली बना के रखे रखा है सलमान ब्रदर्स ने कि आपके तो लोखंडे लग जाएंगे। अरे लाउड।
मतलब बोलने में प्रॉब्लम होता है क्या? तुम किसी के नाम को गाली कैसे बना सकते हो? इस पे बंदी ऑफेंड नहीं होगी। हाँ ऑफेंड और भी होना चाहिए। मैडम को शुरू से ही घर से ही पति को लेकर के नहीं आना चाहिए। ये वो इंसान है जो तुम्हारी नैया में बैठ के तुम्हारी छैया छैया करके चला जाएगा और तुम बैठ करके रोते रहोगे और बोलोगे यस मेरी तो चटनी बन रही है, चटनी बन रही है, चटनी बन रही है, है? मेरे को लगता है वो सीरियल वाला इफेक्ट आ गया है। और ये भाई साहब हर तरीके से जितनी भी तरीके से होता है वो बैंड बजा रहे लोखंडे की और पूरे घर के अंदर में सबके साथ में गुलू गुलू करते हुए फिर रहे, लेकिन अपनी ही बीवी के साथ में गुलू गुलू करने में इनकी फट के चार हो रही है भाई। गुलू गुलू अगर करना सीखना है ना तो नील और ऐश्वर्या से सीखो। जब कुत्ते जैसे मुंह बना करके आती है उस वक्त में नील मेरा बच्चा मेरा बच्चा करता है, दैट इज कॉल्ड गुलू गुलू। आता नहीं है क्या तुम लोगों को? है घर पे क्या ईंट पत्थर फेंक के मारते थे? हाँ, जो बिग बॉस के अंदर में आके ये डिसेंसी है तुम्हारा। अरे यार बस करा दो, कोई एक टास्क लेकर के आओ। मुझे तो लगता है कि पूरा बिग बॉस बिना टास्क के निकाल देंगे। टास्क यही है कि निकालो घर से किसी को भी। Okay that's it. Video अगर इंटरेस्टिंग नहीं लगा ना तो भाई ये मेरी गलती नहीं है। जब साला टॉपिक में ही झंड हो रखा है, बिग बॉस खुद अपने साथ में कुछ नहीं कर पा रहा है तो क्या होगा। बाय द वे क्या लगता है बिग बॉस पिछले साल से थोड़ा शाना हो गया और उसको पता है कि सोशल मीडिया स्टार कोई। By the way that was my honest reaction for these kind of things in Bigg Boss. What's your take, please do comment. और आप बताओ आपको क्या लगता है, मेरी बातों से एग्री करते हो या नहीं। यहां तक वीडियो देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो और बाय बाय।